Hare Krishna. आज हम अपने thakurji के लिए टेसल का नेकलेस बनाएंगे। ये थोड़ा डिफरेंट आइडिया है, ये हमें निकी जी ने दिया है। निक्की जी को बहुत बहुत धन्यवाद इतना अच्छा आइडिया हमारे साथ शेयर करने के लिए। स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के लिए हमें चाहिए एक वायर, वायर का छोटा पीस, थोड़े बीड्स गोल्डन या किसी भी कलर के, और एक एंकर का धागा आप ले सकते हैं। अब हम 5 इंच लंबा एक वायर कट कर लेंगे। अब कोई भी गोल शेप लेंगे, कोई बॉटल का ढक्कन ले सकते हैं या कोई भी और गोल शेप। वायर को इसके ऊपर कसेंगे ताकि वो राउंड शेप में आ जाए। ये देखिए, इस तरह की राउंड शेप आ जाएगी। अब एक छोटा कार्ड का पीस लेंगे। इसका साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर टेसल बड़े बनाना चाहते हैं तो बड़ा साइज़ ले सकते हैं, इससे छोटे बनाना चाहते हैं तो छोटा साइज़ ले सकते हैं। अब जो हमने एंकर का धागा लिया है उसको इस कार्डबोर्ड के ऊपर 10 टाइम्स हम रैप करेंगे। इसको इसके ऊपर 10 बार अच्छे से घुमाएंगे। अब उसके बाद उसे कट कर लेंगे। तो जो भी ग्लू होगी आपकी, उसके साथ इसके जो अनइवन थ्रेड है उसको हम सील कर देंगे। ये देखिए, सील होने के बाद इस तरह लगेगा, बिल्कुल प्लेन, क्योंकि दोनों एंड्स को हमने सील कर दिया है। अब एक दूसरा थ्रेड लीजिए और उसको इसके बीच में डालकर गांठ लगा दीजिए। अब सीजर लेकर इसके को कट कर लीजिए। ये देखिए, कट करने के बाद कुछ इस तरह का लगेगा। अब इसको हाफ करके फोल्ड कर दीजिए और एक धागे से उसको अच्छे से ऊपर से बांध दीजिए। अगर बांधने के बाद हमारा कोई थ्रेड निकल रहा है तो उसको ग्लू गन से ही सील कर देंगे। अब नीचे से जो अनइवन एजेस होंगे उसको हम कट कर देंगे इक्वल करने के लिए। ये देखिए, हमारे सारे टेसल्स इसी तरह से तैयार हो गए हैं। अब वायर का पीस जो हमने राउंड किया था वो लेंगे, उसके अंदर इस टेसल को इस तरह से डालेंगे। इनके बीच में दो दो गोल्डन बीड्स डालेंगे। अगर आप चाहें तो बीड्स ज़्यादा भी डाल सकते हैं। ये कुछ इस तरह सा लगेगा। कॉर्नर को हम राउंड कर देंगे। दोनों तरफ के कॉर्नर्स को राउंड करके देखिए ये इस तरह का लगेगा। अब जो एक्स्ट्रा वायर होगा उसे कट कर लेंगे। पिलर की हेल्प से जो हमने राउंड किया है उसको अच्छे से टाइट कर लेंगे। ये देखिए, ये इस तरह का लगेगा। अब हम एक थ्रेड और लेंगे और उसको इस तरह से हाफ कर देंगे। हाफ करने के बाद जो हमने साइड में कॉर्नर में सर्कल बनाया है उसके अंदर इसको डाल के गांठ लगा देंगे। दूसरी तरफ से भी इसी तरह से करेंगे तो ये गले में पहनाने के लिए हमारा बन जाएगा। ये देखिए, और मेरा रेडी हो गया tassel necklace. I hope आपको ये यूनिक आइडिया अच्छा लगेगा। इससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी कमेंट्स या सजेशन हो तो प्लीज़ हमें लिखिएगा। Thank you for watching. Hare Krishna.